असलाम अलेकम स्टूडेंट्स फर्स्ट रियर इंग्लिश चैप्टर सेवन दागुलस्तान अफ साधी शेख साधी इंग्लिश टेक्स्ट और उर्दू ट्रांसलेशन पार्ट वन लेक्चर शुरू करने से पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताके ज्यादा से ज्यादा लोगों तक ये पहुँचे चलिया जी लेक्चर शुरू करते हैं शेक्सादी एक अजीम दास्तान गो थे वो सब अकवाम से बात करते हैं और दायमी तौर पर जदीद हैं इमर्सन ने कहा वो गुलस्तान को दुनिया की आसमानी कताबों में से एक समयचा था क्यूंके उसको इसमें इखलाकी कानून की आलमगीरियत मिली दा गुलस्तान ट्रांसलेटेड इन लेटन और इंग्लिश बिकेम लव फॉर थे पीपल लातीनी और अंग्रेजी में मुतरज्जम गुलस्तान लोगों की महबूब बन गई इंग्लिश स्कॉलर्स यूज़ सादी इस ट्रांसलेटेड पराबल्स इन दिवायन बुक्स तिल इन इंग्लिश ट्रांसलेशन और लेटन वर्जन और पर्शियन ओरिजन ये अमर बाहिसे दिल्चस्पी है कि अंग्रेज उल्मा सादी की तर्जमा शुदा हकायात को अपनी मजहभी कताबों में इस्तमाल करते रहे ता वक्ते के पता चला ये लातिनी नुस्खे जिसका माख़ फार्सी में है का एक अंग्रेजी तर्जमा है एडवन ओर्नल्ड हैज एप्टली डिस्क्राइब गुलस्तान इन कलिनरी टर्म्स एज एन इंटलेक्ट्टल फ्लाव अलिट्रेरी करी अकबाब आफ वर्स्टाइल जीनियस एडवन ओर्नल्ड ने गुलस्तान को मनासर अंदाज के साथ तबंची इसलाहत में बियान किया है एक इल्मी पलाव एक अद्बी शुर्बा और हुमागीर जहानत का कबाब कारी ख्याल के लिए खुराद के तौर पर लाजमन इन हकायात से लुटफ अंदोज होंगे एक मरतबा एक बादशा और एक इरानी गुलाम एक ही कश्टी में सफर कर रहे थे गुलाम कभी समुंदर पर नहीं रहा था और उसने कभी किसी मुसीबत का सामना नहीं किया था कुछ देर बाद कश्टी को एक तुफान ने आ लिया और वो हचकोले खने लगी ये मसाफरों के लिए बहुत ज़्यादा तकलीफ दे था सब खामोश रहे स्वाए गुलाम के जिसने डूबने के डर से रोना और कापना चुरू कर दिया और दूसरों के लिए मुश्किल पैदा की दूसरों लोगों ने महबत और शवकत से उसको पुरस्कून करने की कोशिश की लेकिन उसने किसी की न सुनी जब बेचैनी ज़्यादा देर तक रही बादशा भी नाखुश हो गया इन देट बोट देर हैपन तो बी अ सार्जेंट वो सैद विद यूर पर्मिशन में आ इक वाइटन हिम इतफाक से कश्टी में एक सार्जेंट भी था जिसने कहा आपकी इजाज़स से क्या मैं इसे खामोश करवा दूँ यह बहुत बड़ा इहसान होगा बादशा ने कहा सार्जेंट ने हुकम दिया के गुलाम को पानी में फैंक दिया जाए ताके वो जिंदगी के हकीकी खत्रे का तजरबा कर सके तो आदमियों ने उसको समुंदर में फैंक दिया और जब वो डूबने के करीब था उन्हों ने उसको दबारा कष्टी में खैंच लिया और वो अपने दोनों हाथों से कष्टी के पिछले हिस्से से चिमट गया फिर वो नीचे बैठ गया और खामोश रहा बादशा जो सार्जंट के अमल की दानिश्मंदी को ना समझ सका को अजीव लगा और उसने इसके बारे में पूछा डूब जाने के खत्रे का सामना करने से पहले इसको कष्टी की हिफाज़त का पता नहीं था एक इंसान उस वकत तक मुसीबत से हिफाज़त की एहमियत को महसूस नहीं करता जब तक वो इसको नहीं चकता कहा जाता है कि जब नुशेरवा इरान का एक बादशाह अपने इंसाफ के लिए मशूर के लिए एक हिरन भूना जा रहा था नमक न मिला एक लड़के को नमक लाने के लिए गौ में भेजा गया लड़का इसको बादशा के पास लाया जिसने पूछा आया के उसने इसके पैसे अदा किये है नमक की कीमत अदा करो बादशाह ने कहा ऐसा नहो के ये रुआज बन जाए और गाँ तबाह हो जाए जब उसे पूछा गया के इस किसम के मामूली तकाजे से क्या नुकसान हो सकता है दुनिया में जुलम की बन्याद छोटी थी बादशाह ने कहा जिसने भी इसको बढ़ाया के ये अपनी मजूदा हालत को पहुँच गया कसूरवार है अगर बादशाह राया के बाग से एक सेव खाता है इसके गुलाम पूरे दरख्त को उखार देंगे पांच अंडों के बदले में जो बाशा जबरदस्ती लेने देता है इसकी फौर से तालुक रखने वाले लोग एक हजार पृंदों को सीख पर चढ़ा देते हैं एक जालम दुनिया में नहीं रहता लेकिन इस पर लानत मेशा बाकी रहती है thank you very much for watching once more I request you to subscribe it subscribe this channel and share it with your friends Allah